सब्सक्राइब कीज़े हमारे चैनल को और नई वीडियो की नाटिफिकेशन के लिए प्रेस कीज़े बैल आइकन को हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल में दोस्तों अगर आप भी अपने आधार कार्ट को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आज के वीडियो मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने मुबाइल से ही अपने या फिर किसी के भी आधार कार्ट को आप डाउनलोड कर सकते हैं वो भी बहुत आसानी से तो चलिए देखते हैं कि यह कैसे करते हैं तो सबसे पहले आप यहाँ पर प्लेश्टोर ओपिन कर लीजे और उसके बाद यहाँ पर आप सर्च कीजिए एमाधार यह एमाधार कार्ट की अप्लिकेशन है इससे आपको डाउनलोड करना है उसके बाद आपको इसे यहाँ से ओपिन करना है वोपिन होने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस है यहाँ पर कुछ इसकी Dashboard सर्विस लिखा है यहाँ पर इसके कुछ सर्विस के बारे में आपर दिया गया है तो आप इसे स्लाइट कर दीजिए और यहाँ Get Start पर लिक कीजिए उसके बाद आप चाहे तो इसे यहाँ से पढ़ सकते हैं उसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पर लिखा है Iconset आपको यहाँ पर क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पर इंगली सलेक्ट है उसके बाद यहाँ पर आपको Continue पर क्लिक करना है उसके बाद आपको यहाँ पर अपना मुवाइल नमबर डालना है जो मुवाइल नमबर आपने अधार कार्ट से लिंक कर रखा है तो मैं यहाँ पर अपना मुवाइल नमबर एंटर कर देता हूँ उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स पर क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पर आपके mobile number पर एक OTP आया होगा तो उस OTP को यहाँ पर आपको fill कर देना है तो यहाँ पर fill कर देता हूँ उसके बाद आपको submit करना है उसके बाद देखें यहाँ पर कुछ कई सारे option यहाँ पर कोई मिल जाते हैं आधार काड से related तो यहाँ पर हमें आधार काड डाउनलोड करना है तो आपको यहाँ पर डाउनलोड आधार पर आपको click करना है उसके बाद यहाँ पर तीन option आपको मिल जाते हैं आधार नमबर वर्चोल आईडी इनॉल्मेंट तो मैं पहले को select कर लेता हूँ उसके बाद यहाँ पर आपको अपना आधार काड नमबर एंटर करना है तो मैंने आधार काड नमबर एंटर कर दिया और capture भी फिल कर दिया उसके बाद यहाँ पर request OTP पर click करना है आपको उसके बाद आपके फोन पर एक और OTP आएगा तो उस OTP को यहाँ पर आपको फिल करके यहाँ पर verify पर click करना है उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका अधारकाट डाउनलोड हो गया है और यह अधारकाट protected होगा यह PDF फाइल में होगा तो मैं यहाँ से इसे open करता हूँ यह देखिया आपको यहाँ पर password क्या डालना है तो देखिया आपर जैसा कि बताया गया है कि जो password है वो 8 character का है जिसमें से 4 letter आपके नाम के होंगे शुरू के और जो last के 4 digit होंगे वो आपके date of birth के होंगे तो जैसे कि मान लीजे मेरा नाम प्रदीप है और मेरी date of birth 1994 है तो यहाँ पर प्रदीप के शुरू के 4 letter और date of birth के last के 4 digit तो मेरा password कुछ इस तरह से होगा तो चलिए मैं यहाँ पर अपना password एंटर कर लेता हूँ और आपको open करके दिखाता हूँ तो मैंने यहाँ पर अपना password एंटर किया और इसे open किया तो यह देखिए यहाँ पर मेरा जो आधार कार्ड है वो डाउनलोड हो चुका है तो आप भी इस तरह अपने आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं अपने mobile से ही तो I hope आपके लिए वीडियो helpful रहा होगा